Pro Kabaddi season 10 का पहला मुकाबला Gujarat Giants versus Telugu Titans के बीच में खेला जाएगा रात के 8 बजे, जो यहाँ पे 2 दिसंबर को होगा। शनिवार को Ahmedabad Leg का पहला दिन होगा। उसी दिन का दूसरा मुकाबला you Mumba versus UP Yoddhas के बीच में खेला जाएगा रात के 9 बजे। तीन दिसंबर को भी दो मैचेस हो गए, जो यहाँ पे संडे है। पहला मुकाबला तमिल थलाइवास वर्सेस दबंग दिल्ली के बीच में खेला जाएगा एंड उसी दिन का दूसरा मुकाबला Gujarat Giants versus Bengaluru Bulls के बीच में खेला जाएगा। चार दिसंबर की बात की जाए तो चार दिसंबर का जो पहला मुकाबला है Puneri Paltan versus Jaipur Pink Panthers के बीच में खेला जाएगा एंड दूसरा मुकाबला Bengaluru Bulls versus Bengal Warriors के बीच में खेला जाएगा। पाँच दिसंबर को सिर्फ एक ही मुकाबला होगा, जो यहाँ पे गुजरात जायंट्स बनाम यू मुंबा के बीच में होगा रात के आठ बजे। छह दिसंबर की बात की जाए तो छह दिसंबर को दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला मुकाबला Telugu Titans versus Patna Pirates के बीच में होगा एंड उसी दिन का दूसरा मुकाबला UP Yoddhas versus Haryana Steelers के बीच में खेला जाएगा। सात दिसंबर को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला मुकाबला Bengal Warriors versus Jaipur Pink Panthers के बीच में होगा एंड उसी दिन का दूसरा मुकाबला Gujarat Giants versus Patna Pirates के बीच में खेला जाएगा। इसी के साथ Ahmedabad Leg खत्म हो जाएगा। फिर यहाँ पे 8 दिसंबर से बेंगलोर का लेग स्टार्ट होगा एंड 8 दिसंबर के दो मैचेस की बात की जाए, पहला मुकाबला बेंगलुरु बुल्स वर्सेस दबंग दिल्ली के बीच में खेला जाएगा। उसी दिन का दूसरा मुकाबला पुनेरी पलटन वर्सेस you Mumba के बीच में खेला जाएगा। 9 दिसंबर को भी दो मैचेस होने वाले। पहला match Bengaluru Bulls versus Haryana Steelers and दूसरा मुकाबला UP Yoddhas versus Telugu Titans. 10 दिसंबर को भी दो मैचेस हो गए। पहला match Bengal Warriors versus Tamil Thalaivas and उसी दिन का दूसरा मुकाबला दबंग दिल्ली वर्सेस हरियाणा स्टीलर्स। ग्यारह दिसंबर को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Jaipur Pink Panthers versus Gujarat Giants and उसी दिन का दूसरा मुकाबला Bengaluru Bulls versus UP Yoddhas. 12 दिसंबर को सिर्फ एक ही मैच होने वाला है, जो यहाँ पे Bengal Warriors versus Patna Pirates के बीच में खेला जाएगा। एंड 13 दिसंबर को दो मैचेस होने वाले। पहला match Tamil Thalaivas versus Telugu Titans and दूसरा मुकाबला Bengaluru Bulls versus Jaipur Pink Panthers के बीच में खेला जाएगा। इसी के साथ बेंगलोर का लेग खत्म हो जाएगा। फिर यहाँ पे एक दिन का ब्रेक होगा एंड 15 दिसंबर से Pune Leg स्टार्ट हो जाएगा। 15 दिसंबर के दो मैचेस की बात की जाए, पहला match Puneri Paltan versus Haryana Steelers के बीच में खेला जाएगा एंड दूसरा मुकाबला you Mumba versus Patna Pirates के बीच में खेला जाएगा। सोलह दिसंबर की बात की जाए, 16 दिसंबर का पहला मुकाबला पुनेरी पलटन वर्सेस बंगाल वॉरियर्स के बीच में खेला जाएगा। दूसरा मुकाबला तेलुगु टाइटंस वर्सेस दबंग दिल्ली के बीच में खेला जाएगा। 17 दिसंबर को भी दो मैचेस हो गए। पहला match Patna Pirates versus Jaipur Pink Panthers and दूसरा मुकाबला you Mumba versus Tamil Thalaivas. अठारह दिसंबर को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Bengal Warriors versus UP Yoddhas and दूसरा मुकाबला पुनेरी पलटन वर्सेस दबंग दिल्ली के बीच में। एंड 19 दिसंबर को सिर्फ एक ही मुकाबला होगा, जो यहाँ पे Haryana Steelers versus Gujarat Giants के बीच में खेला जाएगा। 20 दिसंबर की बात की जाए, 20 दिसंबर के दो मैचेस से पहला match Jaipur Pink Panthers versus UP Yoddhas and दूसरा मुकाबला पुनेरी पलटन वर्सेस बेंगलुरु बुल्स। इसी के साथ जो पुणे का लेग है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा। फिर यहाँ पे एक दिन का ब्रेक होगा एंड 22 दिसंबर से चेन्नई का लेग स्टार्ट हो जाएगा। चेन्नई लेग का पहला दिन यानी कि 22 दिसंबर को दो मैचेस हो गए। पहला match Tamil Thalaivas versus Patna Pirates के बीच में खेला जाएगा एंड दूसरा मुकाबला Haryana Steelers versus Telugu Titans के बीच में खेला जाएगा। 23 दिसंबर को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Tamil Thalaivas versus Jaipur Pink Panthers and दूसरा मुकाबला Gujarat Giants versus UP Yoddhas के बीच में होगा। 24 दिसंबर को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match U Mumba versus Bengal Warriors and दूसरा मुकाबला Bengaluru Bulls versus Telugu Titans. 25 दिसंबर को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Bengal Warriors versus Dabang Delhi and दूसरा मुकाबला तमिल थलाइवास वर्सेस हरियाणा स्टीलर्स। 26 दिसंबर को सिर्फ एक ही मैच खेला जाएगा जो यहाँ पे पुनेरी पलटन वर्सेस पटना पायरेट्स के बीच में होगा एंड 27 दिसंबर को दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Jaipur Pink Panthers versus Dabang Delhi and दूसरा मुकाबला तमिल थलाइवास वर्सेस गुजरात जायंट्स के बीच में एंड इसी के साथ जो चेन्नई का लेग है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा। फिर यहाँ पे एक दिन का ब्रेक होगा एंड इसके अगले दिन से नोएडा लेग स्टार्ट हो जाएगा जिसमें यूपी योद्धास की टीम अपने मैचेस खेलने वाली है। 29 दिसंबर से नोएडा लेग स्टार्ट होगा। पहला match Patna Pirates versus Haryana Steelers के बीच में खेला जाएगा एंड दूसरा मुकाबला UP Yoddhas versus Bengaluru Bulls के बीच में होगा। 30 दिसंबर को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Telugu Titans versus U Mumba and दूसरा मुकाबला यूपी योद्धास वर्सेस दबंग दिल्ली। इकतीस दिसंबर को भी दो मैचेस हो गए। पहला match Gujarat Giants versus Bengal Warriors and दूसरा मुकाबला तमिल थलाइवास वर्सेस बेंगलुरु बुल्स। एक जनवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Telugu Titans versus Puneri Paltan and दूसरा मुकाबला UP Yoddhas versus Patna Pirates. दो जनवरी को सिर्फ एक ही मैच खेला जाएगा जो यहाँ पे गुजरात जायंट्स वर्सेस दबंग दिल्ली के बीच में होने वाला है। तीन जनवरी को दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Haryana Steelers versus Jaipur Pink Panthers and दूसरा मुकाबला UP Yoddhas versus Puneri Paltan and इसी के साथ जो नोएडा लेग है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा। एक दिन का ब्रेक होगा एंड पांच जनवरी से शुरू हो जाएगा मुंबई का लेग एंड मुंबई का लेग का पहले दिन का जो पहला मैच है वो यहाँ पे पटना पायरेट्स वर्सेस दबंग दिल्ली, दूसरा मुकाबला U Mumba versus Bengaluru Bulls. छह जनवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match U Mumba versus Jaipur Pink Panthers and दूसरा मुकाबला Telugu Titans versus Gujarat Giants के बीच में होगा। सात जनवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Puneri Paltan versus Tamil Thalaivas and दूसरा मुकाबला Bengal Warriors versus Haryana Steelers के बीच में खेला जाएगा। आठ जनवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Bengaluru Bulls versus Patna Pirates and दूसरा मुकाबला you Mumba versus Dabang Delhi. नौ जनवरी को सिर्फ एक ही मैच होगा जो यहाँ पे Telugu Titans versus Bengal Warriors के बीच में होगा एंड दस जनवरी को दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match UP Yoddhas versus Tamil Thalaivas and दूसरा मुकाबला U Mumba versus Haryana Steelers and इसी के साथ जो मुंबई का लेग है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं आपको आगे का शेड्यूल बताऊं इससे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूँ। जैसे कि आपको पता है कि आईपीएल का ऑक्शन करीब आ चुका है एंड अगर आपको आईपीएल ऑक्शन के हर एक अपडेट सबसे पहले जानने हैं तो आप क्रिकेट गली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। कभी भी आईपीएल ऑक्शन के जो प्लेयर लिस्ट है वो यहाँ पे अनाउंस हो सकता है एंड जैसे ही अनाउंस होगा आपको सबसे पहले क्रिकेट गली के टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। ना ही सिर्फ आईपीएल ऑक्शन के अपडेट्स हो गए, जितने भी क्रिकेट के अपडेट्स हो गए वो आपको सबसे पहले क्रिकेट गली के टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। तो जिन्होंने भी अभी तक ज्वाइन नहीं किया है फटाफट जाके क्रिकेट गली के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे देने वाला हूँ, नहीं तो टेलीग्राम पे जाके आप at the rate cricket Gully search करके ज्वाइन कर सकते हो। अगले लेग की बात की जाए तो अगला लेग जयपुर लेग होने वाला है एंड जयपुर लेग के शेड्यूल की बात की जाए तो 12 जनवरी से स्टार्ट होगा। पहला match Jaipur Pink Panthers versus Telugu Titans के बीच में खेला जाएगा एंड दूसरा मुकाबला पुनेरी पलटन वर्सेस गुजरात जायंट्स के बीच में होगा। तेरह जनवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Jaipur Pink Panthers versus Puneri Paltan and दूसरा मुकाबला UP Yoddhas versus Bengal Warriors के बीच में खेला जाएगा। फिर यहाँ पे 14 जनवरी को भी दो मैचेस होने वाले। पहला match Haryana Steelers versus Tamil Thalaivas and दूसरा मुकाबला दबंग दिल्ली वर्सेस पटना पायरेट्स। अब 15 जनवरी को भी दो मैचेस हो गए, Bengal Warriors versus Bengaluru Bulls and दूसरा मुकाबला Jaipur Pink Panthers versus U Mumba के बीच में खेला जाएगा। 16 जनवरी को सिर्फ एक ही मैच होने वाला है जो यहाँ पे पटना पायरेट्स वर्सेस तमिल थलाइवास के बीच में होगा एंड 17 जनवरी को दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला मैच यहाँ पे Dabang Delhi versus Gujarat Giants and दूसरा मुकाबला Jaipur Pink Panthers versus Haryana Steelers के बीच में खेला जाएगा। एंड इसी के साथ जो जयपुर का लेग है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा, एक दिन का ब्रेक होगा एंड 19 जनवरी से जो हैदराबाद का लेग है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। हैदराबाद का लेग यहाँ पे 19 जनवरी से शुरू हो रहा है। पहला match Patna Pirates versus UP Yoddhas के बीच में खेला जाएगा एंड दूसरा मुकाबला Telugu Titans versus Bengaluru Bulls के बीच में खेला जाएगा। 20 जनवरी के दो मैचेस हो गए। पहला match Dabang Delhi versus U Mumba and दूसरा मुकाबला Telugu Titans versus UP Yoddhas के बीच में होगा। 21 जनवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Gujarat Giants versus Puneri Paltan and दूसरा मुकाबला बेंगलुरु बुल्स वर्सेस तमिल थलाइवास। 22 जनवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Jaipur Pink Panthers versus Bengal Warriors and दूसरा मुकाबला Telugu Titans versus Haryana Steelers. तेईस जनवरी को सिर्फ एक ही मैच होने वाला है जो यहाँ पे U Mumba versus Puneri Paltan and 24 जनवरी को दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Haryana Steelers versus Dabang Delhi and दूसरा मुकाबला Telugu Titans versus Haryana Telugu Titans versus Tamil Thalaivas and इसी के साथ जो हैदराबाद का लेग है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा।
एक दिन का ब्रेक होगा एंड 26 जनवरी से शुरू हो जाएगा पटना का लेग। एंड पटना लेग की शेड्यूल की बात की जाए तो पहला दिन का मैच होने वाला है Patna Pirates versus Bengal Warriors and उसी दिन का दूसरा मुकाबला U Mumba versus Gujarat Giants. 27 जनवरी को भी दो मैचेस हो गए। पहला match Patna Pirates versus Puneri Paltan and दूसरा मुकाबला दबंग दिल्ली वर्सेस यूपी योद्धास। 28 जनवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Tamil Thalaivas versus U Mumba and दूसरा मुकाबला Jaipur Pink Panthers versus Bengaluru Bulls. 29 जनवरी को भी दो मैचेस हो गए, Haryana Steelers versus Bengal Warriors and दूसरा मुकाबला Patna Pirates versus Gujarat Giants के बीच में खेला जाएगा। 30 जनवरी को सिर्फ एक ही मैच होने वाला है जो यहाँ पे Puneri Paltan versus Telugu Titans and दूसरा मुकाबला यानी कि 31 जनवरी की बात की जाए तो 31 जनवरी का पहला match Jaipur Pink Panthers versus Tamil Thalaivas and उसी दिन का दूसरा मुकाबला Patna Pirates versus Bengaluru Bulls के बीच में खेला जाएगा। फिर यहाँ पे एक दिन का ब्रेक होगा एंड 2 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा दिल्ली का लेग। एंड दिल्ली लेग की शेड्यूल की बात की जाए तो 2 फरवरी का पहले दिन का पहला मैच खेला जाएगा Dabang Delhi versus Bengal Warriors and दूसरा मुकाबला खेला जाएगा Gujarat Giants versus Haryana Steelers. तीन फरवरी की बात की जाए तो तीन फरवरी का पहला मुकाबला UP Yoddhas versus U Mumba and दूसरा मुकाबला दबंग दिल्ली वर्सेस तेलुगु टाइटंस। चार फरवरी की बात की जाए तो पहला match Gujarat Giants versus Tamil Thalaivas and दूसरा मुकाबला Bengaluru Bulls versus U Mumba के बीच में खेला जाएगा। पांच फरवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Jaipur Pink Panthers versus Patna Pirates and दूसरा मुकाबला Dabang Delhi versus Puneri Paltan. And 6 फरवरी को सिर्फ एक ही मैच होगा जो यहाँ पे Tamil Thalaivas versus UP Yoddhas के बीच में होगा। एंड 7 फरवरी को दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Bengaluru Bulls versus Puneri Paltan and दूसरा मुकाबला Dabang Delhi versus Jaipur Pink Panthers के बीच में खेला जाएगा। फिर यहाँ पे एक दिन का ब्रेक होगा एंड 9 फरवरी से कोलकाता का लेग स्टार्ट हो जाएगा। पहला दिन का पहले मैचेस की बात की जाए तो पहला match Bengal Warriors versus Gujarat Giants के बीच में खेला जाएगा एंड दूसरा मुकाबला Haryana Steelers versus UP Yoddhas के बीच में होने वाला है। 10 फरवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Patna Pirates versus U Mumba and दूसरा मुकाबला Bengal Warriors versus Telugu Titans. ग्यारह फरवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match Tamil Thalaivas versus Puneri Paltan and दूसरा मुकाबला Bengaluru Bulls versus Gujarat Giants. 12 फरवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे। पहला match UP Yoddhas versus Jaipur Pink Panthers and दूसरा मुकाबला Bengal Warriors versus UP Yoddhas. तेरह फरवरी को सिर्फ एक ही मैच होगा जो यहाँ पे Patna Pirates versus Telugu Titans के बीच में होगा एंड 16 फरवरी को दो मैचेस खेले जाएंगे जो यहाँ पे Dabang Delhi versus Tamil Thalaivas and Bengal Warriors versus Puneri Paltan and इसी के साथ जो कोलकाता लेग है वो यहाँ पे खत्म हो जाएगा। फिर यहाँ पे एक दिन का ब्रेक होगा एंड 16 फरवरी से आखिरी लेग जो यहाँ पे पंचकुला लेग होने वाला है। पंचकुला लेग की शेड्यूल की बात की जाए तो पहले दिन का जो मैचेस है वो यहाँ पे Haryana Steelers versus Patna Pirates and दूसरा मुकाबला Telugu Titans versus Jaipur Pink Panthers के बीच में खेला जाएगा।
सत्रह फरवरी को भी दो मैचेस होने वाले, पहला match Haryana Steelers versus U Mumba, दूसरा मुकाबला UP Yoddhas versus Gujarat Giants. अठारह फरवरी को भी दो मैचेस हो गए, जो यहाँ पे Tamil Thalaivas versus Bengal Warriors and दूसरा मुकाबला दबंग दिल्ली वर्सेस बेंगलुरु बुल्स। अब उन्नीस फरवरी को भी दो मैचेस खेले जाएंगे, पहला match Gujarat Giants versus Jaipur Pink Panthers and दूसरा मुकाबला हरियाणा स्टीलर्स वर्सेस पुनेरी पल्टन। बीस फरवरी को सिर्फ एक ही मैच होने वाला है, जो यहाँ पे you Mumba versus Telugu Titans के बीच में खेला जाएगा एंड लीग स्टेज का आखिरी दिन जो यहाँ पे इक्कीस फरवरी होगा, उस दिन पुनेरी पल्टन वर्सेस यूपी योद्धास का मुकाबला होगा एंड दूसरा मुकाबला Haryana Steelers versus Bengaluru Bulls के बीच में खेला जाएगा। तो ये है pro kabaddi season 10 का पूरा शेड्यूल जो मैंने आपको अभी बता दिया। आप कौन से लेग के लिए ज़्यादा एक्साइटेड हो एंड आपको क्या लगता है कौन सी छह टीम प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई करने वाली है, कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड pro kabaddi season 10 के जो मैचेस है वो यहाँ पे आप लाइव कहाँ पे देख सकते हो, लाइव स्ट्रीमिंग के चैनल्स के जितने भी डिटेल्स है वो मैंने इस वीडियो में कवर किया है, आपने नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड इंटरेस्टिंग वीडियो आपको राइट साइड पे भी देखने को मिलेगा, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.